आज की हमारी रेसिपी है ना, एकदम rava cake है, एकदम सॉफ्ट स्पॉन्जी ऐसे rava cake, eggless rava cake बिना ओवन के घर में कैसे बना सकते हैं वो भी कढ़ाई में, वो आज देखेंगे। एकदम बेकरी जैसा rava cake बनके घर में आसानी से तैयार होता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। एकदम परफेक्ट मेजरमेंट के साथ मैंने ये rava cake घर में कैसे बना सकते हैं वो बताया है। तो जल्दी से बनाइए, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। जितना खाने में स्वादिष्ट है उतने दिखने में भी स्वादिष्ट लग रहा है। तो जल्दी से बनाइए और रेसिपी पूरी देख लीजिए ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो। तो जल्दी से बना के मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि रेसिपी आपको कैसी लगी। एकदम बेकरी जैसे ये केक बन के तैयार होता है, आप कोई यकीन नहीं करेगा कि ये केक आपने घर में बनाया है। तो केक बनाने के लिए हमें सबसे ज़रूरत है पहले ऑयल की। तो एक वन फोर्थ cup मैंने refined oil लिया है, कोई भी बिना स्मेल वाला आपको ऑयल लेना है। साथ ही मैंने इसमें आधा चम्मच powder sugar डालेंगे, पीटी शक्कर, और दोनों को ना अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि जो ऑयल है चीनी में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए, चीनी अच्छे से घुल मिल जाए दोनों। बस इतना ही हमें मिक्स करना, ये तो लिक्विड होने वाला नहीं है, बस खाली मिक्स करते जाना है। अब ये मिक्स करने के बाद ना देखिए एकदम सूखा सूखा जैसे हो गया है। तो हमें इसमें कुछ चीज़ें ऐड करनी है। तो सबसे पहले जाएगा suji या रवा, जो एकदम बारीक वाला हमें रवा लेना है। एकदम देखिए बारीक वाला रवा लेना है। अगर मोटा suji है आपके पास थोड़ा सा मिक्सर जार में उसे घुमा लीजिए। अभी इसमें ना थोड़ा सा बाइंडिंग के लिए और फ्लेवर के लिए जाएगा मैदा। तो वन फोर्थ cup मैंने मैदा लिया है, ज़्यादा मैदा लेना नहीं है, बस वन फोर्थ cup लेना है। और दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इससे पहले भी मेरे चैनल पे स्लाइस केक कैसे बनाना है मैदे का, उसकी भी रेसिपी है, उसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं। अभी इसमें ना दूध डालेंगे, तो रूम टेम्परेचर वाला दूध डालना है, ठंडा दूध नहीं डालना है। और दूध भी मैंने वन फोर्थ cup लिया है और एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे ताकि बैटर पतला ना हो, इसके लिए थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। इससे ना बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए, इसलिए अच्छी तरह से फेंटते जाइए या विस्कर से या चम्मच से आप फेंटते जाइए। और ज़रूरत के अनुसार दूध डालते जाएंगे, थोड़ा दूध बचा के रखा रखा है, अगर ज़रूरत लगी तो ही डालेंगे। और अच्छे से एकदम लम्स फ्री हमें बैटर बनाना है, तो अच्छी तरह से इसे फेंटना है पाँच मिनट के लिए, ताकि suji भी अच्छे से फूल जाए और हमारा बैटर जो एकदम हल्का बने, फ्लफ़ी बने, तो ही हमारा केक एकदम फ्लफ़ी एकदम स्पॉन्जी बनेगा। और अच्छे से देखिए ऐसे लगातार ना चलाते हुए हमें इसे फेंटना है। तो ये बैटर हमारा फेंट के अच्छे से तैयार हो गया है, suji भी अच्छे से दूध को एब्जॉर्ब कर लेंगे। तो हमें ये अभी पतला लग रहा है, लेकिन 10 मिनट के बाद ये ना थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा। तो 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रखते हैं। तो 10 मिनट हो चुके हैं, चेक करते हैं हमारे बैटर को। तो देखिए suji ने पहले से अच्छे से दूध एब्जॉर्ब कर लिया है, एकदम थोड़ा गाढ़ा हो गया है। बस ऐसे ही हमें ज़रूरत है बैटर की। तो अभी इसमें थोड़ी सी चीज़ें और डालेंगे जिससे फ्लेवर आएगा केक को हमारे। तो फ्लेवर और टेस्ट के लिए यहाँ पे मैंने pineapple emulsion डाल रही हूँ। ये अपना इसेंस और कलर का कॉम्बिनेशन होता है, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो मुझे पाइनएप्पल फ्लेवर का केक बनाना था, तो इसे पाँच छः ड्रॉप्स में डालूँगी, ज़्यादा नहीं डालना है। वन फोर टी एस पी जितना होगा पाँच छः ड्रॉप आप लेंगे तो। साथ ही मैं ना थोड़ा सा कलर के लिए यहाँ पे येलो फूड कलर में डाल रही हूँ। yellow colour मैंने डाला है, दो ड्रॉप डाले हैं, ज़्यादा नहीं। और इसे अच्छे से कर लेते हैं मिक्स। अभी आपके पास इमल्शन नहीं है तो आप क्या करें, पाइनएप्पल एसेंस डाली और थोड़ा सा पाइनएप्पल क्रश मिलता है मार्केट में, वो डाल सकते हैं, इससे भी एकदम अच्छा फ्लेवर आएगा। ये बहुत ही मुझे अच्छा लगता है पाइनएप्पल फ्लेवर का rava cake. तो आप इस तरह से ज़रूर बना के देखिए ना, आपको बहुत ही पसंद आने वाला है। अभी इसमें जाएगा और दो और चीज़ें, तो इसके लिए हमें ज़रूरत है बेकिंग सोडे पाउडर की। तो आधा चम्मच यहाँ पे मैंने बेकिंग पाउडर डाला है और पाव कप चम्मच जितना बेकिंग सोडा डाला है। One four T S P baking soda और half T S P baking powder. और थोड़ा इसके ऊपर पानी डालेंगे और अच्छे से ऊपर हल्का हल्का सा मिक्स कर लेंगे। अब ये जो प्रोसेस है ना, हमें जल्दी फास्ट फास्ट करनी होती है, क्योंकि बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर डालने से क्या होता है, ये बैटर फूलने लगता है। और जब ये अच्छे से फूल जाएगा ना, ज़्यादा नहीं हमें बीट करना है, बस थोड़ा सा एक मिनट भर के लिए फे-, फेंटने के बाद तुरंत इसे ना केक टिन में ट्रांसफ़र करना है। तो इसके लिए पहले से केक टिन तैयार रखिए। बटर पेपर लगा के मैंने बस थोड़ा सा हल्का सा ऊपर ऑयल लगा लिया है। ऑयल के ऊपर बटर पेपर लगाया और इसे जो बैटर बनाया था वो के, केक का पूरा इसमें डाल देंगे केक टिन में। अगर आपके पास केक टिन नहीं है तो फिर आप ना कुकर का जो डब्बा रहता है उसे ले सकते हैं, या कोई भी ऐसे तो ऐसे बर्तन जिसमें आप केक बेक करने के लिए रख सकते हैं। और इसे हल्का हल्का सा टैप करना है, एक दो तीन बार टैप करेंगे ना तो इसमें अगर बबल्स वगैरह होंगे तो वो निकल जाएंगे। और इसे तुरंत हमें बेक करने के लिए रखना है। तो कढ़ाई मैंने पाँच मिनट पहले ही अच्छे से एकदम मीडियम फ्लेम पे बेक करने रखी, प्रीहीट करने रखी थी। और केक में ना बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा डालने से पहले आप के कढ़ाई को प्रीहीट करने रखिए ताकि केक तुरंत आप बेक करने रख सकते हैं। थर्टी फाइव मिनट्स के लिए बेक करेंगे। तो केक हमारा बेक करके दस मिनट हो चुके हैं, दस से पंद्रह मिनट हो जाएंगे ना, तो इसके ऊपर डेकोरेशन के लिए हमें या आप ड्राई फ्रूट्स लगा सकते हैं या टूटी फ्रूटी डाल सकते हैं। अगर पहले ही जब केक बेक करने रखते हैं तभी डालेंगे ना तो ये अंदर जा सकते हैं। जैसे ही केक फूलने लगता है तो ये जो ड्राई फ्रूट्स डालेंगे वो अंदर चले जाते हैं। इसके लिए थोड़ा दस मिनट के लिए रुक जाइए, फिर थोड़ा सा केक हमारा सेट हो जाए तो उसके बाद ना ये ड्राई फ्रूट्स डालेंगे तो वो अच्छे से चिपक भी जाते हैं और लुक भी बहुत अच्छा आता है। अभी ये ना केक देखिए कितना फूल के ऊपर आया है। तो केक जब भी केक टिन में भरेंगे ना तो थोड़ा जगह ज़रूर रखिए, एक इंच इतना, ताकि उसे फूलने में जगह मिले। और तुरंत इसे कवर करके हमें बेक करना है ट्वेंटी फाइव मिनट्स के लिए। तो ट्वेंटी फाइव मिनट्स के बाद चेक करते हैं। तो देखिए केक को चेक करते हैं, केक हमारा कितना अच्छे से बेक हो चुका है। आपको कलर देख के ही समझ में आ रहा होगा। तो अभी इसे चेक करते हैं केक को हमारे टूथपिक डाल के। तो टूथपिक देखिए एकदम क्लीन निकल के आई है, यानी हमारा केक बेक हो चुका है थर्टी फाइव मिनट्स में। तो इसे पूरा अच्छे से ठंडा होने देंगे, रूम टेम्परेचर पे आने तक हमें केक को ठंडा करना है और उसके बाद ही इसे केक टिन से निकालेंगे। गरम गरम केक टिन से बिल्कुल भी मत निकालिए। तो देखिए केक हमारा एकदम अच्छे से ठंडा हो चुका है। ठंडा होने के बाद देखिए किनारों से अच्छे से साइड छूट चुका है, यानी केक हमारा एकदम परफेक्ट बेक हो चुका है। इसे निकालते हैं। तो केक के ऊपर एक हाथ प्लेट रखिए और इसे केक टिन को उल्टा करके बस हल्का सा टैप करेंगे ना तो केक हमारा इजीली निकल आता है। ये जो बटर पेपर वगैरह लगाया था उसे भी निकाल देंगे। तो कितने अच्छे से कलर देखिए, बहुत ही अच्छा है, प्यारा लग रहा है कलर, एकदम परफेक्ट हमारा केक बेक हो चुका है। इसे पलट के रखते हैं और इसे एकदम सॉफ्ट बना है हमारा, एकदम केक जो है सॉफ्ट बना है, जैसे बेकरी में मिलता है वैसे, लेकिन बेकरी से बहुत ही टेस्टी और सस्ता केक आप घर में बना सकते हैं। तो जल्दी से बनाइए और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए रेसिपी आपको कैसी लगी। तो देखिए कितना कट करते हुए आपको समझ में आ रहा होगा केक कितना सॉफ्ट बना है। अगर मेरी दिखाई हुई रेसिपी अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक्स, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ ही में बेल आइकन पे भी प्रेस कीजिए ताकि मेरी नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। देखिए कितना सॉफ्ट एकदम स्पॉन्जी ऐसा हमारा केक बना है। तो जल्दी से बनाइए और अपने फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए मस्त से ऐसे सूजी pineapple cake. खाने में एकदम लाजवाब लगता है, आप बेकरी से लाना भूल जाएंगे, इतना टेस्टी बिना ओवन के एगलेस केक आप घर में बना सकते हैं।